वेल्कुम टुष्टों डिक्टेशन समपात की डिक्टेशन डेली पाने के लिए चाहें को सब्स्राइब कर ले अब बेलाकें जरूर दबाए डिक्टेशन पांच सेकेंड बाद शुरू होगा रेडी स्टार्ट केंद्रिय सांख की कार्याले से देश की अर्थविवस्था के जो आंकड़े आ रहे हैं वे तो चिंतित करने वाले हैं ही साथ ही खुद्रा महगाई के जो आंकड़े आये हैं वे कहीं ज़्यादा परेशान करने वाले हैं चुकि महंगाई का मामला सीधे आमजन से जुड़ा है इसलिए यह गंभीर चिंता का विशय है महंगाई बढ़ने का सीधा असर लोगों की जेब पर पढ़ता है ऐसे में अगर यह पता चले की नवंबर में खुदरा महंगाई पिछले 40 महीनों में सबसे जादा रही तो होश उड़ने तय है इस साल नवंबर में खुदरा महंगाई की दर 5.54 फीसद रही जबकी दूसरे जबकी अक्टूबर में यह 4.62 फीसद थी और पिछले साल नवंबर में 2.33 फीसद थी यानि महीने भर में करीब 1 फीसद महंगाई बढ़ी और पिछले साल के मुकाबले दो गुनी से भी जादा छोटी मोटी चीजों में महंगाई का भले पता न चले लेकिन प्याज के दाम तो पिछले दो महीनों से लोगों के आसु निकाल ही रहे हैं खुद्रा महंगाई बढ़ने का कारण खादपदार्थों में तेजी बताया जा रहा है शायद ही कोई ऐसी चीज हो जो महंगीन हुई हो मोटे अनाज से लेकर सबजियां अंडे मांस मचली दालें सबने लोगों की जिब से ज़्यादा पैसे निकाले बढ़ती महंगाई बता रही है कि उतपादन से लेकर धुलाई तक की प्रक्रिया में लागत पढ़ रही है इसलिए डाल अनाज जैसी चीजों के दाम बढ़े है पिछले साल जून में भी खुदरा मुद्राय स्विती पांच फीसद पर पहुँच गई थी महंगाई चाहे थोक मुल्य सुचकांक आधारित हो या फिर खुदरा में इसका सीधा असर तो बाजार और खरीदार पर पढ़ता है यों हमेशा मुद्राय स्विती बढ़ने का सबसे बढ़ा कारण पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ना बताया जा रहा है और ऐसा होता भी है लेकिन इस बार तो पेट्रोल और डीजल के दाम भी पिछले कुछ महीनों से एक स्तर पर ठहरे हुए हैं ऐसे में खुदरा महंगाई बढ़ना हैरान करने वाला है हाला कि महंगाई को काबू करने के लिए रिजर्व बैंक कदम उठाता है रिजर्व बैंक का लक्ष रहता है कि महंगाई दर 4% से उपर न निकले लेकिन जब मुद्रा इस्फिती इससे उपर निकलने लगती है तो केंद्रिय बैंक पर नीतिगत दरें बढ़ाने का दबाव बढ़ जाता है इसका असर यह होता है कि बैंक कर्ज सस्ता होने के आसार कम हो जाते हैं और अभी अर्थविवस्था के रफ्तार देने के लिए कर्ज और सस्ता करने की दिशा में विचार चल रहा है ऐसे में महंगाई कैसे रुके यह बड़ा सवाल है सिर्फ महंगाई ही नहीं और द्योगिक उत्पादन की इस्थिती संतोस जनक नहीं है बिजली खनन और वी निर्माड छेत्र में लंबे समय से जो सुस्ती बनी हुई है उसका असर अब साफ दिख रहा है अक्तूबर में और द्योगिक उत्पादन सुचकांक में 3.8 फीसद की गिरावट बता रही है कि अध्योगिक उत्पादन बढ़ने की जो उमीदें बनी थी वे हवा हो गई है हालां कि सरकार ने मंदी से निपटने के लिए पिछले तीन महीनों में कई उपायों का एलान किया जिन में कार्पोरेट करों में कटोती और बैंकों को पैकेज देने जैसे कदम भी शामिल है लेकिन इनका कोई असर नहीं दिखा आटो मोबाइल और उपभुकता वस्तूओं का निर्माड करने वाले छेत्र में लंबी मंदी ने हालात बिगणने के संकित पहले से दे दिये थे लेकिन सरकार ने कई महीनों तक इनकी अंदेखी की और समय रहते ठोस कदम नहीं उठाए उनका नतीजा आज सामने है अब भले सरकार की नीद तूटी हो लेकिन उद्योग छेत्र की हालत सरकारी आंकडे बया कर रहे हैं बढ़ती महंगाई और घटता उत्पादन बता रहा है कि सरकार समय रहते नहीं चेती तो हालात बेकाबू होने में देर नहीं लगेगी स्टाप अगर डिक्टीशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे डिक्टीशन डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले